काठमांडू से सुरक्षित दिल्ली लाए गए हैं 500 और भारतिये निपाल में भुकम के भयानक मंजर के बाद 500 और भारतियों को लेकर एरफोर्स का विमान स्वदेश वापस ले आया है एरफोर्स के सी 130 हरकुलिस विमान ने काठमांडू से 500 भारतिये परेटकों को रात करीब 12 बचे दिल्ली वापस लाया गया इससे पहले देर शाम को 55 भारतिये परेटकों को पहले ही दिल्ली लाया जा चुका है इस दोरान नेपाल में भुकंब से कई भारतियों की मौत होने की खबर आया है मैं नम इस आमन्दीप सिंग बाजबा को रहत के दाज ऊसके पाद हम कंत्यूव मापे शै़्फ फिर हमारी इंडियन अम्वश्य dni अ मपेसीब से बात ही वया पर और इंडियन ग्ववर्मेंट से यहां पे तो उन्होंने एर फॉर्स का आम ठेंक्यू करते हैं प्लस ने इंडियन गोर्मेंट का ठेंक्यू करते हैं सभी यहां पर उनकी किरपा से सुरक्षित पहुंच पाए हैं अपना मैसेल्फ करना अफ्तार कपल आयम एड़ुकेट न पंजाब इन हरना कर चंडिगर से हम पार्क म पाया तो लगा कि धीरे से आएगा रुख जाएगा लेकिन एकदम बिल्डिंग यूं पूरा हिलने लग गया अपने होटेल का विडियो देखा होगा तो सुमिंग पूल का पानी उचल के बाहर आ गया था पूरा पूल में क्रैक आ गया बिल्डिंग में सड़क भज गया अदर बीच बीच में इतना क्रायक आके सड़के बंद हो गया अथ बहुत जादा खतरनाक जहां बारवार जो हो रहा है वह घृत अच्छा है जो भी हम लोगों प्रयास करा और यह जो जो प्लाइट का जो और बहुत बड़ी आ है बगी वहां की तरफ से तो फिलाल कि जितने भी होटल से सब चैक आउट करके सड़कों पे बैठे हैं सब के हाथ में अपने बैक्स हैं सबको सिर्फ यह है कि किसी तरीके से कोई उम्मीद आपको कहां लेके जाते हैं किसी से पूछो यह चीज बंद है एरपोर्ट है तो फूल तुम्हार को सरवाईव के लिए कुछ भी है कोई मिल रहा है प्लेंस मिले हैं वहां से आ रहे हैं और यहां से इतना जो मेडिकल ब्लर्ड उनको वहां पर बहुत जरूरत है हबरों की दुनिया में आईए हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िये हम मिलेंगे फेस्बुक पर हम दिखेंगे यूट्यूब पर हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर हबरों के साथ बने रहे राद दिन